अगर आप मूवी क्लिप से बता, बना रहे हो उनके लिए मैं बता रहा हूँ आपको सर्च वाले ऑप्शन में जाना। फेसबुक का एल्गोरिदम ही जब ये नहीं समझेगा कि आपकी वीडियो कौन सी category की है, ध्यान से सुन लेना दोस्तों, आपको ये वाली category रखना है, वरना कितने भी वीडियो बना। दोस्तों आपने एक Facebook page भी बना लिया और आप उस पर डेली वीडियो अपलोड भी कर रहे हो, अभी तक आपने 10, 20, 50, 100 वीडियो अपलोड भी कर दी, लेकिन अभी तक आपका कोई भी वीडियो, कोई भी वीडियो आपका वायरल नहीं गया। आप वीडियो अपलोड करते करते थक गए हो और साथ ही आप डिमोटिवेट भी हो चुके हो और ये सोच रहे हो कि आखिर मेरा वीडियो वायरल कैसे होगा। साथ ही दोस्तों आप ये भी सोच रहे होंगे कि आखिर फेसबुक मेरे वीडियो को वायरल क्यों नहीं कर रहा है। अब वीडियो वायरल नहीं होने के तो बहुत से कारण होते हैं, लेकिन फेसबुक पर जो मेजर प्रॉब्लम होती है ना दोस्तों, वो है आपके वीडियो की category. अब आप लोग क्या करते हो कि आपको किसी ने बता दिया कि यार आपको आपकी वीडियो की category जो है वो डिजिटल क्रिएटर रखनी है, तो आप क्या करते हो दोस्तों, आप सेम टू सेम वही category अपने Facebook page की बना लेते हो। बल्कि जिन वीडियो को आप अपलोड कर रहे होते हैं ना दोस्तों, उनकी category ही अलग है। जब category ही अलग है तो आपका वीडियो कहाँ से वायरल होगा। अब एग्जाम्पल के तौर पर मान के चलो दोस्तों कि आपकी जो वीडियो की category है वो एंटरटेनमेंट है, लेकिन आप उस पर क्या कर रहे हो, आप उस पर न्यूज की वीडियो डाल रहे हो, तो आपका वीडियो कैसे वायरल होगा। इससे तो फेसबुक खुद ही कंफ्यूज हो जाएगा कि आपके वीडियो को किन लोगों को दिखाना है। फेसबुक का एल्गोरिदम ही जब ये नहीं समझेगा कि आपकी वीडियो कौन सी category की है, तो फिर आपका वीडियो वायरल नहीं हो सकता दोस्तों। आपको आपके वीडियो को वायरल कराने के लिए सबसे पहले फेसबुक के एल्गोरिदम को बताना पड़ेगा कि आपका जो वीडियो है वो किस category का है, तभी ना वो कुछ काम करेगा, आपके वीडियो को पुश करेगा। और जब आपके वीडियो पुश होगी तभी तो आपके वीडियो पर रीच आएगी और रीच आने से आपका वीडियो वायरल जाएगा। और आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको आपके वीडियो की category बताने वाला हूँ कि वो किस category में आपके वीडियो आएंगे, ताकि आपके वीडियो को एल्गोरिदम समझे और आपका वीडियो जल्दी से जल्दी वायरल करे। तो आज का ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के वीडियो को अगर आपने जरा सा भी स्किप कर दिया ना तो आप कहीं ना कहीं गलती कर बैठोगे दोस्तों, और शायद गलत रास्ते पर चलकर गलत category में वीडियो डालकर आपका फेसबुक पेज ग्रो नहीं होगा दोस्तों। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और हेलो दोस्तों, मैं हूं नितेश और मैं आपके सपनों की कदर करता हूं। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैंने अपने मोबाइल स्क्रीन को भी ऑन कर लिया है और अभी मैं आपको दिखा रहा हूं कि आपको आपकी जो category है वो किस टाइप से रखनी चाहिए। तो इसके लिए जैसे कि मैंने अभी एक अपने Facebook page को ओपन करके रख लिया है। यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले आपको राइट हैंड पर आना है और राइट हैंड पर जो सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। सिंपल सा आप जैसे सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे दोस्तों तो आपको ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर देखने के बाद में आप देखोगे कि यहाँ पे सबसे पहले नंबर पे ही पेज सेटिंग का ऑप्शन है, तो पेज सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। पेज सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिलता है। अब ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिलता है, इसके बाद में आपको क्या करना है, प्राइवेसी पर क्लिक करना है। जो प्राइवेसी में जो फर्स्ट ऑप्शन जो दिया हुआ है जिस पर लॉक का सिंबल बना हुआ है, आपको ये फर्स्ट वाले पे क्लिक कर देना है, कंट्रोल वाले पे। यहाँ पर आप, आप जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको फिर से प्राइवेसी शॉर्टकट्स का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। इसके जस्ट नीचे लिखा हुआ है मैनेज your page, यानी कि आप आपके Facebook page में जो भी आपने जो पहले डाला हुआ डाटा, उस, उस डाटा को आप एडिट कर सकते हो, मैनेज कर सकते हो। तो आपको यहाँ पर मैनेज your page पर फिर से क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों तो आप देखोगे कि यहाँ पर category का ऑप्शन सबसे पहले नंबर पे हमको मिल जाता है। साथ में आपको जो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन जो होती है उस नीचे में, आप जो जो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आपने डाली है, आपका जो ईमेल आईडी है या फिर आपकी जो भी आपका जो एड्रेस है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर शो होने लगती है दोस्तों। तो आपको क्या करना है, हमको तो सिर्फ हमको जो क्रिएटर है, हमारी जो category है उसको हमको चेंज करना है। तो हम सबसे सिंपल सा क्या करेंगे, पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ एडिट वाले ऑप्शन पे। अब एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपको दोस्तों मैं बता दूं कि यहाँ पर सजेस्टेड, सजेस्टेड में आपको बहुत सारी category दिखाई देती है। यहाँ पर ऑलरेडी फेसबुक अपने तरफ से सजेस्ट करता है उन category को जो सबसे ज़्यादा, जो जिन category को यूज़ करते हैं और जो लोग जो क्रिएटर होते हैं, जो सबसे ज़्यादा जो जिन क्रिएटर जो category को यूज़ करते हैं वो वाली category आपको यहाँ पर शो हो जाएगी। अब मैं आपको यहाँ दिखा दूँ कि यहाँ पर सबसे पहले जो एक्टर है, पहली जो category है वो एक्टर की है। इसके सेकंड नंबर पे आर्टिस्ट है, एथलीट है, ब्लॉगर है, चीफ है, कॉमेडी है, डिजाइनर है, डिजिटल क्रिएटर है, एंटरप्रेन्योर है, फैशन मॉडल है, गेमर है, जर्नलिस्ट है, म्यूजियन, म्यूजिशियन है, फोटोग्राफर है, पब्लिक फिगर है और राइटर है। तो इतनी category दोस्तों अभी हमको यहाँ पर फेसबुक अपने तरफ से सजेस्ट कर रहा है। अब जैसे मैं आपको थोड़ा, थोड़ा सा आपको एग्जांपल के लिए बताऊं कि आप अगर मान के चलो कोई एक्टिंग करते हो, आप अपनी कला दिखाते हो लोगों को अपने वीडियो में बता, बताते हो, तो आपको क्या करना है, उसके लिए आपको सबसे पहले नंबर जो एक्टर वाला जो ऑप्शन है ना category का, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करके इसको सिलेक्ट कर लेना है। अगर को, कौन करेगा इसको सिलेक्ट, जब आप क्रिएटर, जब आप एक एक्टिंग का, एक्टिंग वाला जो कंटेंट है आपका, एक्टिंग अगर आप सिखाते हो या फिर आप खुद एक्टिंग करके लोगों को बताते हो, तो ये चीज़ें आपको एक्टर वाली category को चूज करना है। इसके बाद में आर्टिस्ट का ऑप्शन है, तो आर्टिस्ट में अगर आपको, आपके पास कोई कला है, जैसे मान के चलो जैसे आप कोई पेंटिंग कर रहे हो, डांसिंग कर रहे हो, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर दिखेगी। आर्टिस्ट वाले इसमें ऑप्शन को आपको क्लिक कर देना है, category ये वाली चूज करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेफ मिल जाएगा कि आप अगर कोई खाना वाना बनाने का जो आपका ये है, जो Facebook page है, तो अगर आप कोई सेफ वाला काम कर रहे हो तो आपको ये सेफ वाला ऑप्शन चूज कर लेना है। उसके बाद में ऑप्शन देख सकते हो दोस्तों, आप कॉमेडियन, अगर आप कॉमेडी करते हो तो आपको ये वाला ऑप्शन क्लिक कर देना है। फिर डिजाइनर, मतलब बहुत सारे डिजाइनर होते हैं जो बहुत सारे डिजाइन करते हैं, तो वो, वो अगर आपका Facebook page है, उस टाइप का Facebook page है, तो आप इस category का चूज कर सकते हो। इसके बाद में आप डिजिटल क्रिएटर, मैंने मेजर जो गलतियां देखी दोस्तों, सब लोगों के Facebook page पर, अधिकतर लोगों के Facebook page पर सबने क्या करके रखा है, डिजिटल क्रिएटर। यहाँ पर आप सबसे बड़ी गलती करते हो दोस्तों, अगर आपने आपके Facebook page पर डिजिटल क्रिएटर category अगर डाल रखी है तो। डिजिटल क्रिएटर category किसकी आती है दोस्तों, जो डिजिटली काम करता है। अब इसके बाद में दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर फैशन एंटरप्रेन्योर का है, एंटरप्रेन्योर जो मतलब जो जैसे विवेक बिंद्रा सर है, सोनू सर है, तो ये जो है एंटरप्रेन्योर है। तो इस टाइप के जो अगर आप कंटेंट बनाते हो तो आपको एंटरप्रेन्योर के अंदर आएगा। फैशन मॉडल, अगर आप फैशन से रिलेटेड कोई मॉडल से रिलेटेड अगर कोई वीडियो बनाते हो तो आपको इस वाली category को यूज करना है। इसके बाद में और एक चीज दोस्तों, गेमर जो है, गेमर वाली आप जो इसमें category सजेस्ट हो रही है हमको, आप गेमिंग अगर वीडियो अपलोड करते हो अपने Facebook page पर तो आपको गेमिंग का गेमर वाला ये ऑप्शन क्लिक करना है, इस category को आपको चूज करना है। इसके बाद में न्यूज, जो न्यूज़ चैनल अगर कोई चलाता है, कोई न्यूज़ चैनल्स की वीडियो को डालता है, चाहे आप कॉपी पेस्ट भी कर रहे हो, चाहे आप कॉपी पेस्ट भी अगर कर रहे हो, उनके लिए भी सब, सभी लोगों के लिए ये category मायने रखती है दोस्तों। अगर आप जर्नलिस्ट मतलब कि आप अगर कोई न्यूज़ का वीडियो डाल रहे हो तो आप जर्नलिस्ट वाली जो ये category है इसको चूज कर सकते हो। इसके बाद में म्यूजिक, म्यूजिशियन, अगर आप कोई म्यूजिक बनाते हो तो आप ये वाली category यूज़ कर सकते हो। फोटोग्राफर का ऑप्शन है, इसमें तो आपको मतलब सिंपल सा इसमें खुद ही बता रहा है फेसबुक अपने तरफ से कि अगर आप फोटोग्राफी अगर करते हो तो आपको ये वाला ऑप्शन चूज करना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों अब सवाल आपके मन में ये आ रहा होगा कि सर मैं तो फेसबुक पेज पर मूवी क्लिप्स को अपलोड करता हूँ, तो इसके लिए इसमें ऑप्शन नहीं है क्या? मूवी क्लिप्स वाले चैनलों को मैंने, फेसबुक पेजों को मैंने अधिकतर देखा है कि सबके सब डिजिटल क्रिएटर डालते हैं। आपको डिजिटल क्रिएटर नहीं डालना है दोस्तों। आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन में जाना है दोस्तों। अगर आप मूवी क्लिप्स बता, बना रहे हो उनके लिए मैं बता रहा हूँ, आपको सर्च वाले ऑप्शन में जाना है, यहाँ पर सर्च करना एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट। आप जैसे ही एंटरटेनमेंट पर क्लिक कर, यहाँ पर सर्च करोगे दोस्तों तो आपको यहाँ पर सजेस्ट होने लग जाएगा आर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट। अगर आप मूवी क्लिप्स अपलोड करते हो ना आपके Facebook पेज पर, ध्यान से सुन लेना दोस्तों, आपको ये वाली category रखना है, वरना कितने भी वीडियो बना लो ना, कितने भी वीडियो बना लोगे तो एक भी वीडियो वायरल नहीं जाएगा। आपको इस वाली category को रखना पड़ेगा दोस्तों। इसमें कौन सी आर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट, इस category को आप रखोगे तभी आपके फिल्म वाले जो मूवी क्लिप्स के जो वीडियो है वो वायरल जाएंगे, क्योंकि इससे आपके फेसबुक के एल्गोरिदम को पता चल जाएगा कि यार ये वाली category जो है इस टाइप की ऑडियंसेस को देखना पसंद कर रही है, तो उसी category के ऑडियंस को ये आपके जो वीडियो डालोगे आप उनको सजेस्ट करेगी, तब जाके तो वीडियो देखेंगे, तभी तो आपका वीडियो वायरल होगा। यहाँ से आप जैसे सेव करोगे दोस्तों तो आपकी जो category है आपके पेज भी, पेज की आपकी category चेंज हो जाएगी और इससे फेसबुक के एल्गोरिदम को पता चल जाएगा कि आप जो कंटेंट अपलोड कर रहे हो अपने Facebook पेज पर, जो वीडियो अपलोड कर रहे हो वो इस category में आता है और इसी category के ऑडियंस को फेसबुक अपने तरफ से सजेस्ट करेगा आपका वीडियो, और इसी से आपका वीडियो जो है वो उस पर रीच बढ़ेगी, उस पर जो फॉलोअर है इंक्रीज होंगे, आपके वीडियो पर जो व्यूज है वो इंक्रीज होंगे, वो बढ़ेंगे, तब तो आपके फॉलोअर बढ़ेंगे और फॉलोअर बढ़ेंगे तो आपका फेसबुक पेज अपने आप ग्रो हो जाएगा दोस्तों। और Facebook पेज की जो category है दोस्तों वो काफी ज्यादा मैटर करती है आपके वीडियो को वायरल कराने के लिए। और यहीं पर आप गलती कर देते हो और अपने Facebook पेज पर एक से एक वीडियो अपलोड करते हो, लेकिन वो वीडियो वायरल नहीं जाती दोस्तों। तो I hope दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और चलिए मिलता हूँ मैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।